नमस्ते है जी मैं हूँ तहरेवान, आपका अपना हीलिंग मास्टर दोस्तों आज हम फिटकिरी के गुड़ों के बारे में जानेंगे नई, मैं उसके बैलोजिकल गुड़ों के बारे में नहीं बताने वाला हम हीलिंग साइंस को सिखते हैं या इसलिए हम यहाँ इसके अध्यात्य गुड़ों को समझेंगे कैसे एस्टल बैनिफिट्स मिलते हैं, किन-किन चीजों में हम वास्तु में इसके बैनिफिट्स ले सकते हैं विल आई से प्रोटेक्ट कर सकते हैं, घर के दिशाओं में कोई गंदगी है उसे ठीक कर सकते हैं या प्रोटेक्शन के लिए से इस्तेमाल कर सकते हैं वैसे हमेशा से ही जो फिटकरी होता है, अलम होता है वो एंटिसप्टिक के तरह काम करता है लोग अप्टर शेविंग उसे चेहरे पे लगाते हैं कहीं कट जाये छेल जाये तो लगाते आया है तो यह तो घर पे होता ही है आज हम समझेंगे छे बेनिफिट्स जो एलम के हो सकते हैं छटव वाला इतना शांदर है कि आप सोच भी ने सकते कि क्या ये भी इससे मिल सकता है सबसे पहला बेनिफिट एलम, फिटकरी, मरकरी को रिप्रेजेंट करता है तो ये फोकस बढ़ाएगा स्टडी टेबल पर हमेशा रख करके बढ़ाई करें छोटे हो या बड़े हो, अगर आप बिजनसमेन भी है और अपने वर्कप्लेस पर फोकस के साथ कोई काम करना चाहते हैं स्टडी टेपल पर जरूर रखे, ये आपको नेगेटिविटी से भी बचाएगा बेनिफिट नमबर टू, काम के जगा की बात हो रही है, तो काम के स्थान पर वर्कप्लेस पर इसे लाल कपड़े में बानकर में डोर पर टांग देजे ये एड्मासफेर की सारी गंदगी को सोख लेगा, सारी नेगेटिविटी को सोख लेगा और इविलाई से भी प्रोटक्ट करके रखेगा तिप नमबर थ्री, वास्तू दोश्रों को शान्त करने के लिए देखो ये सिर्फ शान्त करदेगा, मिटाएगा नहीं, वास्तू दोश्रों को मिटाने के लिए चीज़ों को ठीक करना होता है लेकिन जो वास्तू दोश होते हैं, उन्हें शान्त रखने के लिए आप इसे कांच के ग्लास में ये कांच की किसी भी पात्र में पानी में डुबा करके रख सकते हैं घर के मेंडोर पे ध्यान रखें ये घर के लिए ना की कारिस्थल के लिए वर्क्प्लेस पर ये वैसा काम नहीं करेगा वर्क्प्लेस पर वो लाल कपड़ा वाला जदा उचित है टिप नमबर फोर घर पर अगर नए गाड़ी लेकर के आया है या सेकेंड गाड़ी भी लेकर आया है बहुत प्याड़ से लेकर आया है तो उसमें एलम फिटकरी को ज़रूर रखे ये एपिलाई से प्रोटेक्ट करके रखेगा हाँ मैंने इसके लिए एक पिरामिड भी बताया था ब्लैक टर्मोन पिरामिड लेकिन जब तक वो नहीं है तब तक ये बहुत अच्छे से काम करते रहेगा इसके साथ डामर गोली नेथनल बॉल जिसे कहते है उससे भी मिलाकर के साथ में रखे अगर किसी को नजर लग गई है या घर में आपको लग रहा है अजीव सा भारीपन लग रहा है तो क्लीन करने के लिए आप फिट केरी के साथ सरसों के दाने और नमक को लेकर के साथ बार anti-clockwise पुरे घर को घुमा लीजे या किसी परसन को अगर नजर लगी हुई है तो उसके बोडी सिर्ड से पेर तक anti-clockwise घुमा लीजे और नजर उतर जाएगा और इसका क्या करेंगे इसको ले जाकर या तो बहते हुए पानी में डाल दीजे या जला दीजे tip number six आखरी सबसे बहतर इंजो कि मैंने कहा था कि ये आपके नेंद को अच्छा कर देगा हाँ, पुछो कैसे? ने ने से पीना नहीं है, खाना नहीं है, बस तक्ये के नीचे रख करके सोईए अगर मन बहुत भारी चल रहा है, बेवज़ा के खयाल आ रहे हैं, और तिंक कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा मन में उथल पुथल मचा हुआ है, इमोशनल टर्बूलेंस मचा हुआ है, उससे ये शान्द करेगा क्योंकि आलम मरकरी को रिप्रेजेंट करता है, मरकरी ठंडा करता है, शान्द करता है, तो विचार अगर शान्द हो जाएंगे, जब आप शान्द होंगे तब ही सो सकते हैं, तो मन को शान्द करने से चुप करने के लिए खामोश करने के लिए इससे तक्ये के नीचे रेक्रिट सम्हाल कर लिख कर रख लिजे, आपको अपने पेशेंट्स के, अपने क्लायेंट्स के ट्रीटमेंट में बहुत काम आएगा. सिक्रेट रखने का है, शेर करने का नहीं है ये सब वीडियो, आप हीलर हैं, अपने पास रखें असे रेमडी इसको, मैं कभी अपने वीडियो शेर करने को नहीं कहता, तो ये सब गुप्त ग्यान अपने पास समाल कर रखें, मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ क्योंकि खीले रहे है ना जी आशा करता हूँ ये ग्यान ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा मिलते हैं आने वाले अध्यायों में थप थक के लिए नमस्ते जी